हाँ अच्छा है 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 लो चले हम भारती राजनीतिक विचारक से आप लोगों की क्लास स्टार्ट हो रही है इंडियन पॉलिटिकल थिंकर से सुरुआत कर रहे हैं हम लोग आज अच्छा है है अच्छलें भारती राजनीतिक विचारक से हम लोग अपनी क्लास सुरू कर रहे ह। कि इंडियन पॉलिटिकल थिंकर से हम लोग अपनी क्लास सुरुआ कर रहे है ठीक है भारती राजनीतिक विचारक आपका सडूल लगा हुआ है आपने सडूल देख लिया होगा चडूल के अंतरगत आप लोगों का धर्म सास्त्रिय के अंतरगत हम लोग मनु को पढ़ने वाले हैं ठीक है धर्म सास्त्रिय के अंतरगत हम लोग मनु को पढ़ने वाले हैं मनु को पढ़ेंगे जिसके इंतरगत हम लोग धर्म, सास्त्रिय, राजनितिक जो हमारे पास विवस्थाएं हैं, उनको हम लोग देख रहे हैं, ठीक है, हाँ, एक मिनाट, झाओ, एक मिनाट, एक मिनाट, य monuments कि जिवस्थाएं श्राइशन, ठीक हम लोगोग, विसके जो सास्त्रिय, शिया रहे हैं, भ्योग झाल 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 चले क्लास शुरू है आपकी आपकी क्लास शुरू है इंडियन पोलेटिकल ठिंकर से आज हम लोग शुरू कर रहे थे और हाँ बिल्कुल जुड़ना सुरू कर दें आप सभी लोग आपकी क्लास स्टार्ट हो गई है हम लोगों ने क्लास प्रारंब कर दिये कक्छा प्रारंब है आपकी और आज से नया बैस था हमें लगता है कि यहां पे बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने एड्मिशन पर चेच किया है वो भी नहीं जोड़ पाएं हां इसका एक बढ़ा कारण है कि k्लासस पहले से यहां पे अपडेट नहीं थी हाँ чуть हम लोग यहां पर देखते हैं कि क्या है छले पहले शुरू कर लेते हैं अपनी क्लास आज हम लोग पढ़ने वाले हैं manu यहां पर आप देख सकते हैं मनु का सेडूल लगाया है मनु हम लोग पढ़ने वाले है मनु क्लास लाइब है क्लास लाइब है, क्लास टार्ट है और आप सभी जोड़ जाए बिल्कुल क्लास में है और आप लोग जोड़ना सुरू कर दे हाँ चले क्लास टार्ट है आपकी हाँ हम लोग आज पढ़ने वाले है हम लोग आज पढ़ने वाले है मनु मनु पढ़ेंगे हम लोग मनु मनु के बारे में जानने का प्रयास करेंगे हम लोग मनु और कोटिल ये दो लोग हमारे पास ऐसे हैं जो धर्मसास्त्रिय और अर्थसास्त्रिय दिस्टिकोंड से राज्य की बैख्या करते हैं ठीक है तो राज जी की बैख्या धर्म सास्त्रिय और अर्थ सास्त्रिय दिस्टिकोंड से होता है तो हम लोग मनु से स्टार्ट करेंगे मनु से प्रारंब करेंगे और मनु के बाद आपका सेडूल लगा होगा कौटले का कोटिले का लगा होगा राजा राम मोहन राय को भी पढ़ना है हम लोगों को ठीक है राजा राम मोहन राय को भी पढ़ना है हम लोगों को अगर मनु में हम लोग पढ़ेंगे तो मनु का क्या क्या पढ़ना है हम लोगों को कैसे कैसे पढ़ना है तो मनु की दो तीन बातें में पढ़नी है जैसे हम लोग मनु का राज सिध्धान्द पढ़ना है हम लोगों को दंड विधान पढ़ना है मनु का मनु का हम लोग राज सिध्धान्द पढ़ेंगे मनु का हम लोगों को दंड विधान पढ़ना है विशेज कर कई बार मनु के दंड विधान के बारे में ही बात होती है साथी साथ राजसिद्धान के साथ साथ हम लोग राजा के कर्तबे भी अलग से पढ़ेंगे राजा के कर्तबे पढ़ेंगे मनु के राजय सिध्धान्त में वास्तिक रूप से हमें मनु का सब्तांग सिध्धान्त देखना है में रूप से क्या देखना हम लोगों को मनु का सब्तांग सिध्धान देखना है जो हमें पढ़ना है सबसे पहले मनु के बारे में पढ़ें मनु द्वारा रचित पुस्तक जिसका नाम है मनु स्मृती का नाम है मनु स्मृती ये जो मनु स्मृती है मनु स्मृती इसके बारे में बिभिन प्रिकार के विचार हैं लोगों के और अलग-अलग व्यक्ति मनुस्मृति को अलग-अलग धंग से कहता है उदारण के लिए अगर हम बात करें मनुस्मृति के तो मनुस्मृति के संबंद में हमारे दो बड़े समास सुधारक राजनेता हैं अरम बेटकर और एक दूसरे जो हैं हमारे गांधी जी महत्मा गांधी यह दो ऐसे लोग है जो राजनेता भी है जो समासुधारग भी है जो दार्सनिक भी है जो विद्वान भी है इन दोनों लोगों के मत मनुस्मृती के सम्बंद में अलग अलग क्या कुछ खास है मनुस्मृति में क्या कुछ ऐसा है मनुस्मृति में कि मनुस्मृति में एक ही ताइम के दो विचारकों के जो विचार हैं वो दोनों बिलकुल अलग अलग एक कहते हैं कि मनुस्मृति में बहुत सारी अच्छी बाते हैं जिसे सजोए रखने लायक है और एक कहते हैं कि मनुस्मृति एक उन्मादी गरंत है जिसको जला देना चाहिए एक तरफ हम बेटकर है एक तरफ गांधी है और हम बेटकर का विचार अलग है और गांधी का विचार अलग है ऐसा क्यों है इसको समझेंगे मनुस्मृति क्या किसी एक व्यक्ति ने लिखा है क्या किसी एक व्यक्ति ने लिखा है तो हमें जानना है कि मनुस्वर्थी किसी एक व्यक्ति ने नहीं लिखा है बलकि मनुस्वर्थी में मनु की एक पूरी परंपरा है मनु की एक पूरी क्या है परंपरा है और ये एक नहीं कई सारे मनु हुए मनु की कई सारी परंपरा है इसलिए मनुस्मृति किसी एक समय में किसी एक टाइम पीरियड में लिखा गया गरंथ नहीं ऐसा नहीं है कि मनुस्मृति को किसी एक विशेश टाइम में लिख दिया गया हो और मनुस्मृति आ गई हो बलकुर मनु स्मृति मनु की स्मृतियों का संकलन है मनु का मतलब क्या होता है आगे जाए इसी मनु से ही क्या बना हुआ है मनु में ही हम अगर जोड़ दें तो क्या बनेगा मनु से है ना तो मनु असल में मनुस की उत्पति के आधार है तो प्रारंबिक समय में जो मानों की उत्पत्ती थी, जो मानों थे, उन्होंने अपने समय की जो प्रसासनिक व्यवस्ता थी, जो सामाजिक व्यवस्ता थी, जो कमिया थी, जो अभाव था, उसको लिपिबध करने का प्रयास किया यहां उसको याद करके आगे अपने आने वाले पीडी को बताते गए और इस तरीके से पहले यह इसमृतियों में रहा होगा पहले कैसे रहा होगा इसमृतियों में यादों में और बाद में धीरे धीरे जब लिपी की रसना हुई तो इसको लिपीबद भी किया गया लेकिन को हम लोगों ने कह कर लिया यहां पर इस्मृति में लिख दिया इसलिए इसे हम लोग मनु इस्मृति के नाम से जानते हैं तो इसका आधार मुख्य रूप से जो मनु इस्मृति है इनके विचार को हम मनु का विचार कहते हैं और मनु इस्मृति का पूरा का पूरा आधार आधार वो धर्म है इसलिए जब हम धर्म के चोले से राज को देखते है तो हम इसे धर्म सास्त्रिय हम इसे धर्म सास्त्रिय हम लोग इसे धर्म सास्त्रिय राजनीतिक विचार केते हैं राजनीतिक विचार हम लोग इसे धर्म सास्त्रिय राजनीतिक विचार के रूप में जानते हैं ठिक जब मनु के विचार को हम जानते हैं मनुस्मृति में आता है मनुस्मृति में धर्म महतपून है क्योंकि सारी बातें धर्म से रिलेट होती है इसलिए जब मनुस्मृति में हम राज्य की बात करते हैं तो मनुस्मृति का राज्य धार्मिक चस्मे से देखा जाता है इसलिए मनु का जो धर्म है मनु का जो राज् सास्त्री राजनितिक विछार के रूप में देखते हैं और सुरुआत में प्रारंभ में अगर हम बात करें तो जो मनु है इन मनु का आगे बढ़ने का जो संबंद रहा होगा वो किया रहा होगा रक्त संबंद और रक्त संबंद के बाद अगर किसी ने बड़े अस्तर पर किसी व्यवस्था को सामाजिक राजनितिक व्यवस्था को अगर जोड़ के रखा है तो वो कौन है? धर्म रक्त संबंद तो राज्य का कोई स्थापित ही नहीं कर पाता क्योंब रख्त संबंद की एक बहुत लिमिट है कितने दूर के रख्त संबंदों को आप याद रख पाते हैं नहीं न तो ऐसे में फिर एकता जोड़ने के लिए किसकी आवस्टा बड़ती है धर्म की तो मनुस्मिर्थी एक बात की और घुशला करती मनुस्मिर्थी एक बात की घुशला करती है कि दुनिया में विश्व में विश्व में सभी प्रारंबिक राज्य धार्मिक राज्य ही रहे होंगे धार्मिक राज्य ही थे रहे होंगे क्या थे, इस्पस्ट कर रहे हैं, कि बिश्व में सभी प्रारंबिक राज, कैसे राज रहे होंगे, धार्मिक रहे होंगे, बिश्व के सभी प्रारंबिक राज, धार्मिक रहे होंगे, ऐसा मनु इस्पस्ट करते हैं, और मनु ये जो कह रहे हैं, ये ठीक भी कह रहे हैं, ठीक है से धार्मिक राज रहे होंगे। क्योंकि रक्त संस्पंद के बाद अगर किसी इनको नहीं एकता में लोगों को पीरो कर रखा है, जोल कर रक्खा है, तो वो कौन रहा है। धर्म रहा है। टिक मनुस्मृति के बारे में पढ़ लेते हैं मनुस्मृति के बारे में थोड़ी सी बाते लिख लेजी आप लोग मनुस्मृति के बारे में थोड़ी सी बाते लिख लेजे भी आरम बेट कर अमबेटकर का विचार लेखें उनमाद फैलाने वाला विचार है उनमाद फैलाने वाला विचार है उनमाद फैलाने वाला विचार है उनमाद फैलाने वाला वाला विचार है जिसमे जिसमे मानों को कोई महत्व नहीं दिया गया है जिसमे मानों को कोई महत्व नहीं दिया गया है जिसमें मानो को कोई महत्व नहीं दिया गया है अभी हम लोग मानुस्मृति पढ़ेंगे तो मानुस्मृति में जो राजा हमारा है वो देवता है राजा कौन है? देवता है दैवी गुणों से आधारित है और वही सासक है और बाकी लोग जो मानव हैं उनका किसी प्रकार का कोई विसेस महत्व ऐसा अमबेटकर को लगता है कि नहीं दिया गया है इसलिए अमबेटकर कहते हैं कि ये एक उनमादी विचार वाला ग्रंथ है या मनु का विचार एक उनमादी विचार है उन्मादी वइचार मतलब हिंसा फैलाने वाला है ना और जिसमें मुख रूप से किसको इंपोर्टेंस नहीं दिया गया है मन उस को या मानों को इंपोर्टेंस नहीं दिया गया है इसलिए बी अरंबेटकर ने तो कहा इस ग्रंठ को जला देना चाहिए इवन जला देना चाहिए नहीं बाद में खुद उन्होंने जला के प्रतीकात्मक रूप से जला भी दिया ठिक आगे बढ़ते हैं गांधी के विचार देख ले महात्मा गांधी के विचार लिख लेजे महात्मा गांधी क्या कहता है इन संबंद में लिखे मनुस्मृती में बहुत सारी मूलभूत बाते हैं मनुस्मृती में बहुत सी मूलभूत बाते हैं जो स्वीकार करने योग्य हैं जो स्वीकार करने योग्य हैं कुछ बातें और प्रासंगिक हो गई हैं कुछ बातें और प्रासंगिक कुछ बातें और प्रासंगिक हो गई हैं और प्रासंगिक हो गई हैं जिन्हें छोड़ दिया जाना चाहिए गांधी हैं बड़ा बैलेंस विचार देते हैं मनुस्मृति के संबंद में इनका कहना है कि मनुस्मृति में बहुत सी बातें मूलभूत हैं जिन्हें स्वीकार करना चाहिए फिर कहते हैं कुछ बातें और प्रासंगिक इरिल्वेंट हो गई हैं मतलब अब उनकी उपयोगिता समाप्त हो गई है उन्हें छोड़ दिया जाना चाहिए बहुत बैलेंस विचार है गांधी ऐसा क्यों लिख रहे हैं क्योंकि गांधी ये समझ रहे हैं कि मनुस्मृति के टाइम पे जो समाज था जिस तरीके का समाज था आज उस तरीके का समाज नहीं उनके समय में जिस तरीके का समाज था आज बहुत बदला, सब्वे और संगटी समाज है तो बहुत सारे बातें जो उनके समय में सही थी आज वो सही नहीं है तो जो बाते आज सही नहीं है उन बातों को क्या कर देना चाहिए छोड़ देना चाहिए लेकिन क्या संपूर मनुस्मृति की सारी बातें छोड़ देनी चाहिए नहीं जितनी बातें irrelevant हो गई हैं उतनी बातें छोड़ देनी चाहिए सभी बातों को छोड़ने की जरूरत नहीं है और बहुत बार तो हम अपने इतिहास को इसलिए पढ़ते हैं कि हम अपने बरतमान को ठीक ठीक समझ पाएं इसलिए मनुस्मृति की इन बातों का आज भले ही बरतमान में आज बरतमान समय में महत तो नहीं है लेकिन क्या लगता है कि उन बातों का क्या एतिहासिक महत भी नहीं है अगर हम मन और स्मिर्दी में लिखी गई बातों को पूरी तरीके से छोड़ दें समाप्त कर दें तो हमें इतिहास भी लगता है नहीं पड़ना चाहिए इतिहास में भी हम कमिलाई समाज की बात करते हैं हम सामन्तवादी समाज की बात करते हैं आज तो नहीं है न कुछ और सामन्तवादी समाज की विवस्ता कमिलाई समाज की विवस्ता क्या आज के समय में उप्योगी है विल्कुल उप्योगी नहीं है छोड़ देना चाहिए जला देना चाहिए किताबों से ये सारे सब्द हटा दिए जाने चाहिए क्या ये balance विचार होगा नहीं इसका मतलब कि अमबेटकर के द्वारा जो विचार दिया गया वो थोड़ा संकीरता के भाव से मनुस्मृति के संब्द में विचार अग्रेसित किये गए गांधी कह रहे हैं साब साब कि मनुस्मृति में बहुत सी बाते मूलभूत है और वो आज भी मूलभूत है आज भी मनुस्मिर्थी में जो बाते कही गई है वो आज भी मूलभूत है और आज भी एक्सप्ट किया जाए तो आज का जो जातिगत हमारा कानून है उसमें परिवर्तन आ सकता है जो जातिगत विवस्ताओं है उसमें उदारता आ सकती मनुस्मिर्थी में ही जातिगत विवस्ताओं का विरोध देखने को मिलता है और हम बेटकर मनुस्मिर्थी को ही जातिगत विवस्ता इस्थापित करने के लिए जम्मेदार मानते हुए और जातियां कभी समाप्त नहीं हो जाती इसलिए लोगों को हिंदू धर्म छोड़ने क कि मनुस्मृति में क्या इतनी ही बात हैं क्या इतना ही है अगली बात लिख लेजए लिखे एक और बात मनुस्मृति के संब्द में लिखे मनुसमृति का पूरा कानून है ना हमारे लिए ये important हो की नँ हो लेकिन दुनिया में एक देश है जिसका नाम है इंग्लेंड है ना और इंग्लेंड के देश का समिधान कैसा है और लिखित और लिखित समिधान किस पर आधारित होते हैं परमपराओं उपर और मनुस्मृति पूरा किस पर आधारित है परंपराओं उपर इस्मृति का मतलब क्या होता है संगिता और हम अपने संविधान को कानून को क्या कहते है संगिता तो इंग्लेंड के लिए ये तो बहुत ही मतपून है इंग्लेंड ने तो इसे रास्टी धरोहर के रूप में सनक्षित कर लिया लिए पूरा कानून परमपराओं पर आधारी थे पूरा कानून परमपराओं पर आधारी थे इसलिए इंगलेंड ने इसलिए इसलिए इंगलेंड ने इसके अंग्रेजी अनुबाद को इसलिए इसके अंग्रेजी अनुबाद को रास्टिय धरोहर के रूप में रास्टिय धरोहर के रूप में संदक्षित कर लिआ है रास्टिय धरोहर के रूप में संदक्षित कर लिया है ठीक ना जहां हम तो नहीं दिये पा रहे हैं चड़ बढ़के अपने इसको वहीं इंग्लेंड उसको क्या करता है अपने रास्टी धरोवर के रूप में उसको संदक्षित करता है कुछ बाते और लिख लिजिए मनुस्मिर्थी एक ऐसी पुस्तक है इसके बाद लिख लिजिए मनुस्मिर्थी एक ऐसी पुस्तक है जिसका महत्व रास्टी धरोवर करता है जिसका महत्व रास्टी ही नहीं बलकि अंतरास्टी है जिसका महत्व रास्टी ही नहीं बलकि अंतरास्टी है भारत में वेदों के बाद भारत में भारत में वेदों के बाद यदि कोई धर्म सास्त्री पुस्तक है तो वह यही है भारत में वेदों के बाद यदि कोई धर्म सास्त्री पुस्तक कोई धर्म सास्त्री पुस्तक है तो वह मनु इस्मिर्टी ही है है ना बाकी रामार महा भारत क्या लगता है धर्म सास्त्री पुस्तक है रामार महा भारत ये सब काब्बे महा काब्बे हैं है ना ये सब क्या हैं काब्बे महा काब्बे हैं ये धार्मिक पुस्तक नहीं है और धार्मिक पुस्तक में हमारे पास वेद हैं और वेद के बाद अ जहां काब में आप एक स्टोरी एक कहानी एक कथा लिख रहे होते हैं जिसमें किसी ने धर्म का पालन किया या नहीं किया इसका मतलब होता है धर्म की स्थापना या संस्थापना नहीं होती है और जहां केवल और केवल धर्म पे बात होती है कि आपका कर्तब क्या है आपका अ करतब्यों की चर्चा है और राजा के भी करतब्यों की चर्चा है और वो भी कैसे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए जहां पर ये तैं होना शुरू होता है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वहीं से शुरू होता है नीति सास्त क्या सुरू होता है नीति सास है ठीक है अब अगर हम रामाइड की बात करें अगर हम महाभारत की बात करें यह ऐसे बहुत सारे मारे पास काबे हैं तो इसमें कता है कता में यह बताया गया है कि राम ने कैसे नैतिक्ता का पालन किया किर्शन ने कैसे व्यवारिक नैतिक्ता का पालन किया है लेकिन इसमें यह नहीं बताये है कि कारना क्या चाहिए? क्या करना चाहिए? उस कर नहीं फोकस किया गया. इसके लिए जो कृस्शन ने किया, जो राम ने किया वो ने तिकता है, उसका reference भी पर कहां से आएगा? मनुपर्दि से और हमारे वेद्वेदों से. नहीं रिफ्रेंस कहां से आएगा मनु स्मृति और हमारे वेदों से इसलिए सुद्ध रूप से धर्म सास्त्रिय उस तक जिसे हम मानते हैं तो वो वेद हैं हमारे और वेदों के बाद अगर कोई है तो कौन है मन स्मृति है ठीक चले आगे लिख लेज़े मनु को मनु को मनु को इस्मृति को मनु को नहीं लिखवा आप मनु इस्मृति को मनु इस्मृति को स्वयं भू स्वयं भू मनु ने लिखा है मनु इस्मृति को स्वयंभू मनु ने लिखा है स्वयंभू क्या होता है स्वयंभू क्या होता है हाँ अपने से उत्पन होने वाला अपने से उत्पन होने वाला क्योंकि हम लोग तो किसीने किसी से उत्पन हुए लेकिन एक समय ऐसा रहा होगा जब पहली बार कोई मनुस्य बना होगा तो उसकी उत्पति कैसे हुई होगी सोयम से हुई होगी तो सोयम भू मनु हम किसकी संतान है मनु के मनुस्य किसकी संतान है मनु का पूरी दुनिया में वो चाहे अंग्रेज हो चाहे मुसलमान हो चाहे वो हिंदु हो सब कौन है मनुस्य और इस मनुस्य का पूरवच कौन मनु आदम और हुआ मनु तो जो मनु है वो कौन है सोयमभू स्वयम भू मनू का मतलब होता जो अपने आप से उत्पन हुआ हो और इन्हों नहीं लिखी थी क्या मनू स्मृति कुछ स्थानों पर लिखे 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 कुछ स्थानों पर कुछ स्थानों पर मनू स्मृति की रचना का स्रे महरसी भ्रिगु को जाता है महरसी भ्रिगु को जाता है दिया जाता है महरसी भ्रिगु को दिया जाता है कुछ अस्थानों पर मनुस्मृति की रचना का स्रे महर से भ्रिगु को दिया जाता है ठीक है तो बहुत सारी बाते हैं यहां पर हम लोग इनकी वन विवस्था भी पढ़ेंगे वन विवस्था भी बड़ी महत्वूर्ण है और गांधी वन विवस्था को एकसप्ट करने वा होगा क्योंकि मनुस्मृति पर ना तो आपके पास बहुत किताब होती है ना तो आपके पास बहुत डेटा होता है तो मनुस्मृति की विवस्था वस्था नोट कर लीजे मनुस्मृति की विवस्था वस्था लिखें कुल बारह अध्याए है बारह अध्याए है पच्छिस सो स्लोक है पच्छिस सो स्लोक है मैं दो-चार दिन से मनुस में दी पढ़ा रहा था सबसे ज़्यादा जोर आपके बिहावियर पर दिया गया है मनुस के बेवहार पर आपका बिहावियर कैसे होना चीए तो गलती से जो खुला चैप्टर वो खुल गया गुरु सिस संबंध है ना है गुरु सिस संबंध सोचो कैसा विहावियर रखना चाहिए एक सिस के लिए गुरु क्या महत्व रखता है 20 स्लोक तक हम पड़बाई अबी और भी सोचो जो मेरे पाँ मनुस्पृती है वो 500 स्लोक वाली है भी ने वो 6500 स्लोक हूंगे 1200 नहीं 500 स्लोक हूगे सोचो और एक एक चोटी से चोटी बातों को वहाँ पर उद्धरित करने का प्रयास किया गया है समय कहा है लोगों को पास पढ़ने का हम लोगों को पास भी पढ़ने का समय नहीं है तो एक बर मनुस्मिर्थी को अगर किसी ने ठीक से पढ़ लिया आज भी बहुत बड़े अस्तर पे आप देखो मनुस्मिर्थी का विरोध होता है आज भी सोशल मीडिया पे कोई भी वेक्ति अगर समण की बात करता है कोई भी वेक्ति अगर कुछ ऐसी बात करता है जसमें थोड़ा भी प्राउडनेस लगता है तो आदमी कहता है कि यह मनुवादी है ये मनुवादियों की सोच, ये मनुवादियों की सोच, ये मनुवादियों की सोच, है न, इविन जो जेनु के जो लोग हैं, जो जेनु के स्टुडेंट हैं, उनके अंदर भी ये गोबर डाल दिया गया है, मनुस्मृति के खिलाफ, है न, वो भी कहते हैं कि हमें आजादी चाहिए किस से आजादी चाहिए मनु वादियों से कौन है मनु वादी जो भी अपने को मनु से मानता है वो मनु का वनसज है और वो मनु वादी है आप अपने को जानवर मान लो तभी आप मनु से परे हो सकते हो अन्य था जेनू में पढ़ने वाला हर चात्र अगर अपने को मनु से मानता है तो उसे मनु को मन न होगा है ना मनु वादिर जैसी कोई चीज नहीं है मनु साफ साफ लिखते हैं कि प्रतेग व्यक्ति अपना समाज में प्रविस्थिती अपनी इस्थिती अपने कर्मों से बनाता है अपने जन्म से नहीं है न किस से बनाता है कर्मों से जन्म से नहीं तो जब बात ही खतम हो गई जब बात ही आपके कर्मों पे डाल दी गई तो फिर जाती विवस्ता के संदक्षक जाती विवस्ता के निर्माण करता मनु तो हुए न है न ब्राम्मन वात से छुटक मानने लगे जन्म से ही वैस अपने को वैस मानने लगे तो जन्म से ही ब्रामण ब्रामण होने लगे और जन्म से ही छत्री होने लगे सारी गलती एक पक्षी नहीं है कि ब्रामणों ने जन्म से अपने को ब्रामण बना लिया फिर उनके कर्म कुछ भी रहे हो, उन्होंने अपने को ब्राम्वन माना सूद्रों ने भी जन्म से अपने को सूद्र माना और फिर कभी उनको लगए नहीं कि वो ब्राम्वन کا कारे कर सकते, लिहाजा गलती बराबर की है फिर भी अगर इस तरीके की बातें हम देखें तो मनू के सबसे पहले मनू के ब्राम्मण और मनू के सुद्र को देखना होगा हमें है ना सबसे पहले किसे देखना होगा मनू का ब्राम्मण कोन है और मनू का सुद्र कोन है मनू ने अपने विचारों में चारवण व्यवस्था पे सब जगद जोड नहीं दिया और जहां जहां उन्होंने दंड व्यवस्ता निया व्यवस्ता आन्ने विजानों की बात की वहां हमेशा उन्होंने दो वर्गों की बात की हमको लगता है माक्स बड़ा प्रभावित हो गया होगा किस से मनू से माकस ने भी अपने विचारों में कितने वर्गों को हमेसा रखा दो वर्गों है ना यहाँ पर मनु के लिए एक वर्ग है ब्राम्मण और दूसरा वर्ग है सूद्र और जब जब यह ब्राम्मण की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है बिद्वान और जब जब ये सूद्र की बात करते हैं तो इनका मतलब होता है मूर्ख से और समाज में दो ही टाइप के लोग होते हैं या तो विद्वान है या तो मूर्ख है हमें कैसे लोगों के साथ होना चाहिए हमें किन लोगों का अनुकरन करना चाहिए मूर्खों का कि विद्वानों का हमें किसका अनुक्रण करना चाहिए किसकी बात माननी चाहिए मूर्ख का कि विद्वान का विद्वान का तो जब आँ विद्वानों की बात मानोंगे तो फिर किसकी बात मान रहे हैं आप ब्राम्मण के फिर कहा जाने लगा कि नई ब्रामण ब्रामणों ने कबजा कर रखा था आदेश देने पर भाई खुद अमबेटकर को बैठा लो और अमबेटकर से पूछो कि ये मूर्ख है और ये विद्वान है आप किसकी तरफ है अमबेटकर कहेंगे हम विद्वान की तरफ है अमबेटकर को कहो कि आप अपने को क्या मानते हो मूर्ख की विद्वान क्या बताएंगे जहां तक मुझे महसूस हो रहा है कि वो अपने को विद्वान बताएंगे तो अगर वो अपने को विद्वान बताते हैं according to मनु अम्बेटकर क्या होंगे है न according to मनु अम्बेटकर क्या कहलाएंगे ब्रह्मण कहलाएंगे आज सम्विधान निर्माण का कार्य में सबसे important role किसका है वी आर अम्बेटकर का है अगर आज भी मनु होते और मनु स्मृति में कुछ हैड कर रहे होते तो अम्बेटकर को क्या कह रहे होते ब्रह्मण की सूद्र ब्रह्मण कह रहे होते छोटा सा सिंपल सा concept है लेकिन लोगों ने अपनी राजनीती को चमकाने के लिए अपने को लोगपरी बनाने के लिए अपने को दली तवर्ग का मसीहा बताने के लिए लोगों ने मनु स्मिर्थी के जो मूल अर्थ था जो वास्तों में मनु का अर्थ था उन अर्थों के अतिरिक्त बहुत सारे कुवर्थ अनर्थ वाले अर्थ निकाले लेकिन वास्तविक जो अर्थ था उस अर्थ को इन्होंने आगे निजाने दिया और धीरे धीरे ऐसा बताने जाने लगा कि ब्राम्मण वादी ही हमेशा सत्ता पर हावी रहा है तो ये कोई गलत बात तो है नहीं हमेशा से ब्राम्मण वाद अगर सत्ता पर हावी रहा है तो सत्ता दोग किसको मूर्खवाद को सूद्रवाद को आप सत्ता सूद्रवाद को दे ही नहीं सकते प्योंकि सूद्रवाद का मतलब मूर्खवाद और यहाँ चीजे क्या हो गई उल्टी कर दी गई उल्टी बाते क्या हो गई यहाँ पर यह बताया जाने लगा कि मनु सूद्रवाद को मूर्खवाद कहते है मनु सूद्रवाद को मूर्खवाद नहीं कह रहे मनु मूर्खवाद को सूद्रवाद कह दो बड़ा मतलब है सूद्रवाद को मूर्खवाद कह दोगे तो अभी जो अपने को सूद्र की काटेगरी में मानते होंगे जिसे दलित वर्ग है दलित वर्ग को लगता है कि सूद्र सब्द का इस्तमाल हमारे लिए होता है अब दलित को लगेगा कि हमें मूर्ख कहा जा रहा है नहीं दलित मूर्ख नहीं जो मूर्ख है वो सूत्र है जो मूर्ख है वो सूत्र है और जो विद्वान है वो क्या है ब्रामण तो मूर्खवाद जो था वो सूत्रवाद था सूत्रवाद मूर्खवाद ने लेकिन लोगों ने जो बाद में पैदा हुए क्योंकि मनुस के समय के तो लोग है नहीं इनके समय में जब इनोंने मनुस मिर्थी को पढ़ा तो इनोंने कहा कि मनुस सूद्रवाद को मूर्ख बाद कह रहे हैं है ना सूद्रों के महत्व को कम कर रहे हैं जबकि सूद्रों का बड़ा महत्व है मनु का तो विचारी ऐसा नहीं था मनु के विचार में जितने भी लोग मूर्ख थे वो सूद्र थे और जितने भी लोग विद्वान थे जितने भी लोग विद्वान थे उन्हें उन्होंने क्या किया ब्राम्मण कहा ब्राम्मण तो इन्होंने बिद्वत्तावाद को क्या किया ब्रामणवाद कहा बिद्वत्तावाद को इन्होंने क्या कहा ब्रामणवाद कहा और जबकि ये बैख्याय करने लगी कि ब्रामणवाद को क्या कहा जा रहा है बिद्वत्तावाद हर ब्रामण ग्यानी है ये कहा जा रहा है और हर सूद्र मूर्ख है ये कहा जा रहा है लेकिन जब मनुस्मृति लिखी गई थी तब क्या कहा गया था तब ये कहा गया था कि हर मूर्ख सूद्र है और हर विद्वान ब्रामण है है न? कुछ हुआ नहीं समय बदला ये है मनु स्मृति ये है मनु स्मृति मनु स्मृति को मनु इधर से देख रहें मनु स्मृति को मनु ने जब इधर से देखा तो मनु ने बताया कि जो मूर्ख है वो सुद्र है जो विद्वान है वो ब्रहमण है फिर लोगों ने मनुस्मृती को इधर से देखना सुरू किया, इधर से, और जब इधर से देखना सुरू किया तब क्या दिखने लगा? तब दिखने लगा कि सूद्रवाद मूर्खवाद है और ब्रामनवाद बिद्वानवाद है कुछ हुआ नहीं एक ही चीज को एक उपर से देख रहा था तो कुछ और देख रहा था और एक नीचे से देख रहा था तो कुछ और देख रहा था बस इतनी अंतर है मनुस्मृति को मनुस्मृति के साथ जितना विवाद है बस इतनी अचा आप बताओ ये वला सब्दगर हम कहें कि सूद्रवाद मूर्खतावाद है ये अभी के लोगों को हर्ट करेगा कि नहीं करेगा बह। करेगा लेकिन जब मनु कह रहे थे कि मूर्खतावाद सूद्रवाद है तब किसी को हट हो रहा था मूर्ख को हट होता ही नहीं मूर्ख जानते ही नहीं मूर्ख के बारे में क्या बात है मूर्ख को लगता है वो हमें सा विद्वत्ता का काम कर रहा तो इसलिए जब मूर्ख को सूद्र कहा गया तब कोई हाट नहीं हुआ कि मूर्ख ही है उसको पता ही नहीं सूद्र कह दो चाहे जो कह दो और विद्वान को ब्राह्मनबाद कहा गया अब ये उल्टा हो गया और जब उल्टा हो गया तो लोगों ने जिब उल्टा देखना शुरू कर दिया तो जो उसकी स्रीडी में आने लगे उनूने का नहीं नहीं यही सही है ना फिर जो यहां ब्रामण थे इन ब्रामणों नहीं यही सही है हर ब्रामण बिद्वान और हर सूद्ध मूट सरी लड़ाई शुरू हो गए तो इसमें गलतियां दोनों की बराबर है एक बार तटस्तता से अगर मनुस्मिर्थी की बातों को देखना सुरू कर दे मनुस्मिर्थी के अर्थ को समझना सुनू कर दे तो हमें लगता है कि मनुस्मृति सबसे महतफूर धारमिक सबसे महतफूर राष्टी धरुवर के रूप में हमारे लिए हो सकती हम जब पढ़ते हैं कि हमारे संविधान का सुरूत इंग्लेंड का संविधान है अमेरिका का संविधान है जबकि हम ये कह सकते हैं कि इंगलेंड के संविधान जो दुनिया में संविधान की जननी मानी जाती है उसके भी संविधान का स्रोत मनुस्मृति है ना उसके भी संविधान का स्रोत क्या है मनुस्मृति है क्योंकि मनुस्मृति अत्यंत प्राचीन ग्रंथ है और इस मनुस्मृति में जो परंपराओ के रूप में जो संगीता बनाई गई है ऐसी ही संगीता तो है इंगलेंड का संभिधान ऐसी ही संगीता है इंगलेंड का संभिधान और बाद में ऐसी ही संगीताओं को जब लिपी बद्ध किया गया तो बन गया अमेरिका का संभिधान और हमारे यहां परमपराओं को लिपी सम्विधान का वियाधार मनुस्मृति है दुनिया में सम्विधान वाद की सुरुवाती यहां से होती है मनुस्मृति से होती है नहीं अगर उदार विचार हम इसका करने लगें उदारता से इसकी बातों को देखने लगें तो हमारे पास तो इससे बड़ा रास्टी धरोवर होगा ही ने तो मनुस्मृति में हमने देखा कि 12 अध्या है और धाई हजार जो हैं स्लोक हैं लिखिए मनुस्मृति को भारती आचार संगिता का विस्वकोस माना जाता है इसे भारती भारती आचार संगिता का विस्वकोस माना जाता है इसे भारती इसके अंतर गत इसके अंतर गत श्रिष्टी की उत्पत्ती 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 नित्य नित्य नेमित्य कर्म नित्य नेमित्य कर्म नित्य नेमित्य कर्म वन विवस्था वन विवस्था वन विवस्था, आश्रम धर्म, वन विवस्था, आश्रम धर्म, राज धर्म, वन विवस्था, आश्रम धर्म, राज धर्म, प्राहश्चित, प्राहश्चित, आधि, विशयों का, आदि विशयों का उलेख है प्रैस्चित आदि विशयों का उलेख है आदि विशयों का उलेख है लखें बारा अध्यायों के बारा अध्यायों में बारा अध्यायों में निम्न विशे दिये गए है बारा अध्यायों में बारा अध्यायों में निम्न विशे दिये गए है निम्न विशे दिये गए है ठीक है? अब पहला अध्या लिख लेजे पहला अध्याय 12 अध्यायों में क्या क्या बाते हैं वो एक मोटा मोटा हम लोग लिख लेंगे बहुत ज़रूरी है नोट कर लीजे पहला अध्याय में जगत की उत्पत्ती है जब तक जगत की उत्पत्ती नहीं बताएंगे तब तक कुछ बता भी नहीं पाएंगे जगत की उत्पत्ती है जगत की उत्पत्ती है दूसरा में दूसरा अध्या लिखे संसकार विधी संसकार विधी बृत चरया संसकार विधी बृत चरया उपकार उपकार ने उपचार उपचार यग्य संसकार यग्य संसकार यग्य संसकार माता पिता तथा गुरू माता पिता तथा आचारे गुरु को आचारे कहते हैं माता पिता तथा आचारे सह ब्योवार सह ब्योवार माता पिता तथा आचारे सह ब्योवार ब्योवार तथा आश्रम के संबंद में उल्लेख है कौनसा आश्रम वन आश्रम वन आश्रम भी लिख सकते हैं तथा वन आश्रम के संबंद में उल्लेख है तीसरा में लिखना इसनान इस्नान विवाह लक्षण इस्नान विवाह लक्षण महायग्य स्राध्य कल्प स्राध्य कल्प स्राध्य कल्प मतलब इस जीवन के बाद जब व्यक्ति मुक्त हो जाता है तो उस मुक्त के लिए हमारे क्या कर्टब्ब है आज जब हम धर्म की बात करते है तो धर्म में क्या आता है अगर आप अब नए हैं अब तो हमें नहीं पता लेकिन अगर पुराने लोग होते थे तो उनका इसनान को लेके बड़ा कंसन होता था होता था कि ने आज भी हैं हमारे माता पिता लोगों का आज भी इसनान को लेके बड़ा कंसन होता है आज भी अगर घर की महिला बिना इस्नान के अगर भोजन बना दे तो भोजन गरहन नहीं करते हैं नहीं करते इस्नान बिना इस्नान के अगर भोजन किसी ने बना दिया तो इवेन हम लोगों को बिना इस्नान के कभी खाना नहीं खाने देते है ना सोच लो अब ये इस्नान वेस्टन के लिए तो बड़ा इजी है ना ठकावट हुई इस्ट्रस में है तब जाएंगे नहाने कहां समुद्र में ने सुविंग पूल में है ना हमारे इस्नान हमारे धर्म का हिस्सा है इस्नान के अपने नियम है ग्रिहस्त आस्रम के लोगों के इस्नान के अलग नियम है राज धर्म निभाने वाले के इस्नान के अलग नियम है और रिसी मुनियों के इस्नान के अलग नियम है और इस इस्नान का बड़ा आध्यात्म से संबंध है लोगों के लिए नहाना आजकल एक्षी कर्म है आजकल लोगों के लिए नहाना बस नहाना है लेकिन यहाँ पर इस्नान धर्म है नहीं? यहाँ पर क्या है? यहाँ पर इस्नान एक धर्म है और जब हम राज धर्म पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे कि राजा के दिन चर्या में दो बार स्नान का प्रावधान है इसी तरीके से बिवाह लक्षण जो बिवाह होते हैं आज के जमाने में बिवाह एक समझोता है एक पैक्ट है यहाँ पे बिवाह एक धर्म का संस्कार लक्षण है अगर आपका विवाह नहीं हुआ तो आप पित्रण से कभी मुक्ती पापाएंगे कभी मुक्ती नहीं मिलेगी आपको आपका विवाह नहीं हुआ बिना विवाह के पित्रण से मुक्ती नहीं तो हमारे यहाँ लक्षण विवाह का एक संस्कार होता था आज भी इतने modern होने के बावजूद भी, जब आपका विवाह होता है, तब विवाह होने लायक उन दो लोगों के बीच में है, कि नहीं है, कुंडली से उनके गुण मिलाते नहीं मिलाते, एक मनुस में 36 गुण का concept है, वो 36 गुण में इतने गुण मिलने ही चाहिए, तब ही संबंद चलेंगे भी चलेंगे, अन्य था नहीं चलेंगे, है न, तो हमारे यहाँ विवाह कोई pact नहीं था, कोई समझोता नहीं था, विवाह आपके जीवन के धार्मिक अनुस्ठानों में से एक अनुस्ठान था, इनके हिसाब से, इसलिए मनुस मिर्थी एक धार्मिक, व है न, यह आपके विवाह को भी धर, महायग, महायग का मतलब जो हमारे छोटे-छोटे कर्मकांड हा, पित्र रिड का मतलब है कि हमारे उपर को तीन-चार तरीके के रिड होते है, मात्र रिड होता है, पित्र रिड होता है, गुरु रिड होता है, ऐसे का देव रिड होता ह है है न हम जब इस संसार में आए हैं तो इस संसार में लाने के लिए कुछ लोगों ने हमारे लिए बड़े स्रम किये हैं बड़ा मेहनत किया है है न तो उस मेहनत का जो हम परिडाम है हमें भी हमारा भी उनके प्रती कुछ नकुछ दाइत तो बनता है तो वो जो दाइत तो ब आप पितरण से क्या हो जाते हैं मुक्ति मिल जाती है क्योंकि पिता का जो काम है वो संतत्ति को आगे बढ़ाने का भी है तो पिता ने अपनी संतत्ति को आगे बढ़ाने के उद्देश से आपको जन्म दिया है अब आपकी जिम्मेदारी के है कि पिता के उस एक्छा को आप जीवन का उदेश भी है, कि ये जो चार-पांच प्रकार की रिण हमारे उपर दिये गए हैं, इन रिणों को भी हम चुकाएं, हम लोगों के यहां कहा जाता है, कि कर्ज लेके कभी नहीं मरना, कभी रिण लेके नहीं मरना, रिण चुखा के जाओ, तो ऐसे चार रिड हमारे जन्म के साथ ही दो रिड माता पिता के हमारे उपर और देव रिड आ जाता है और बाकी का फिर गुरु हमारे उपर रिड चड़ा रहा होता है तो गुरु रिड भी होता है ना आचार रिड भी होता है तो गुरु का भी रिड चुकाना आपकी जिम अगटित करके हमारा धार्मी को उपकरम था है ना हम लोग कभी समझते नहीं इसके बारे में जानना नहीं चाहते हम तो जानते हैं कि बस चेतन भगत की नॉबल पढ़ लो इससे जादा मज़ा कुछ में नहीं है ना कभी अपने ये गरंत उठा के देखो इसके बैग्यानिक था इनकी सोच इनका संगठन इनकी बातें आज भी हमें अगर अपने पुतर का नाम रखना था तो हमने वेद उठाए वेद उठा के नाम इसका नाम है? गड़ेश जी का नाम है और दुती है क्यों? क्यों गड़ेश जैसा कोई है? कोई दूसरा दिखा गड़ेश जैसा? नहीं गड़ेश अपने आप में क्या है और दुती है ना यूनिक आज भी आज के समय में जितने भी लोग हैं, Toyota अज वो अपने बच्चों के नाम के लिए अंग्रेजी के डिक्सिनरी नहीं उठाते हैं, हमारे पुराने हिंदी नामों को खगालते हैं, ऐसे ऐसे नाम हैं, ऐसे ऐसे चीजें हैं कि पूछो ने, किसी का नाम इला है, लोगों लगता है इला नाम अंग्रेजी नाम है, इला नाम हिंदी नाम है, तो इस तरीके से बड़े अच्छे अच्छे नाम लोगा सूचते हैं हमारा वेद पुराण इससे भरा पड़ा है ज्यान का अथा सागर है अगर आपको कभी आनंद की डुबकी लगानी है तो वेस्टन साहित नहीं भारती साहित नहीं अनुवाद वाला संस्कृत वाला अपना साहित से देख को आपको आइडिया लग जाएगा कि आप वाकई में कुछ बिसेश कर रहे हैं कुछ बड़ा कर रहे हैं लोट करके खतम करें उसके बाद कल से हम लोग मनु का राजदर्शन पढ़ेंगे आज इंट्रोडक्शन हो गया और आज यहां पर लोग जोड़े नहीं हु हुआ है क्योंकि इन लोगों ने क्लास नहीं लगाई है ठीक चले चौथा लिख लिजिए बृत्ति लक्षण बृत्ति लक्षण समझते हैं आपके अंदर हम लोग करते हैं न ब्यापार हम लोग जो काम करते हैं व्यक्ति वही काम ठीक से करता हैं जिसके अंदर जिस काम कर करने की वृती होती है ना बृती हमारे अंदर होती वृती रक्षण इसनातक वृत इसनातक वृत वरती लख्षण इसनातक वृत तथा मनुस्य की संपूर दिंचर्या का उलेख है मनुस्य के संपूर दिंचर्या का उलेख है लेकिं बृत लक्षड से मतलब होता है ये बताता है कि आपको क्या करना चाहिए कहा नहीं जाता है कि आदमी को चीजों को करने से पहले ये अपने को समझना होता है कि वो किस काम में परफेक्ट है पहले हमें खुद की खोज करनी होती है कि हम क्या कर सकते है ये वही वाला बात है बृत लक्षड ये बताता है कि वो व्यक्तिक किस काम में माहिर हो सकता है और उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए साथ ही साथ उसकी जो दिंचर्या है उसको भी बताए गया है अगला पाच्वा इस्तरी संबंदी धर्मो पदेश इस्तरी संबंदी धर्मो पदेश है नगा देखें पूरुस इस्त्री भले ही मनुसे हैं लेकिन विज्ञान भी मानता है और मनुस्मृति भी मानता है कि जैविक दिस्टि से दोनों में अंतर है नगा दोनों ही मनुसे हैं लेकिंग जैविक दिस्रिकोंड से दोनों में अंतर है इविन हमारा समिधान भी मानता है हमारे समिधान में भी आर्टिकल 39 का जो A है वह जैविक रूप से मानता है कि महिलाओं और पुर्षों में अंतर है इविन हमारे समिधान का आर्टिकल 42 इस परस रूप से प्रावधान करता है कि महिला और पुर्षो में अंतर है मनुस्य हैं दोनों लेकिन जेविक रूप से दोनों अंतर है महिलाएं सारिरिक रूप से उतनी मजबود नहीं होती है इस हिसाब से उनके लिए कमजोड सब्दिका इस्तमाल गलत नहीं है अब यह अलग बात है आदूनिक समय में महिलाओं को बच्पन से उनको जिम करा दो उनके एस्टराइड उनको खिला दो उनकी बोडी बना दो उनको जूडो कराटे सिका दो फिर एक अधना सा दूबला सा आदमी से लड़ाई करा दो फिर उसको मार गिराए स्पाई महिलाओं बन जाती है जासूज बन जाती है वो उतनी उनकी ट्रेनिंग है लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग देखते हैं कि जासूज महिलाओं को भी एक आद आदमी मार के गिराई देते हैं वहाँ पर भी फिर दिखाए जाता है मूबे में क्योंकि नेचुरली महिलाएं पूर्सो की अपेक्छा सारी रूप से दुर्बल होती हैं कमजोर होती हैं उनका सरीर इस वर ने इस तरीके से मजबूत कार्यों के लिए नहीं बनाया है उनके सरीर को इस वर ने फ्लेक्सिबल बनाया है क्योंकि उनके सरीर के जो इंटर्नल पार्ट हैं उनमें विभिन प्रकार की विवस्थाएं इस वर ने डाल रखी है संतानोत्पति बच्चे पैदा करने का काम महिलाओं का है पूर्सो का नहीं है तो उनका जो सरीर है वो इस वर ने उस तरीके से रसना किया है और पूर्सो का सरीर को उस तरीके से रसना किया है अब अगर महिलाओं और पूर्स दोनों आपस में कहने में एक जैसे ही बराबर हैं तो ऐसे मान लेने से काम नहीं चलेगा इसलिए मनुस्मृति ने बिलकुल भी यहां पर मनु ने बुद्धी नहीं लगाई उन्होंने मान लिया कि महिलाएं और पुरुस दोनों अलग-अलग है इसलिए दोनों के लिए कार, दोनों के लिए बिवहार, दोनों का विहावियर, दोनों अलग होना चीए आज विज्ञान कहता है कि महिलाएं भावनात्म ग्रूप से ज़्यादा इमोशनल होती है आप एक शाकित पुर्सों के जब विज्ञान भी मान रहा है और मनुस्मृति ने मान लिया तो दिक्कत हो गई मनुस्मृति ने महिलाओं के लिए कुछ अलग कारे कुछ अलग भीहवियर को बता दिया धर्मो उपदेश में तो कहा गया कि उन्होंने महिलाओं को कमाक लिया कैसे महिलाओं को कमाक लिया महिलाओं को उनकी बृत्ति के अनुसार अगर काम दिया जा रहा है तो वो महिलाओं को कमाकने जैसा नहीं है उनको उनके सुख के लिए उनका काम दिया जा रहा है अब अलग बात है किसी महिला को पसंदे कि चलके वो गोली चलाए तो चलाए लेक अधिकांस महिलाओं को आप बात करोगे तो अधिकांस महिलाओонч東 अन इस तरह के की परिसानी वाला काम नहीं ले ना चाहती क्योंकि उनके नेचर में नहीं है फुरुस अपुरुस धोखवाज होता है। पूरुस कम इमानदार होता है क्योंकि इमोशनली पूरुस जो है वो ज्यादा स्ट्रोंग होता है इसलिए जो जहां इमोशन्स का काम है वो महिलाओं को दिया जाए और जहां कम इमोशन्स का काम है वो पूरुसों को दिया जाए यह ज़्यादा उचित रहेगा कि महिलाओं को वो काम दिया जाए जहां पर कम emotions की जरूरत है और महिलाओं वहाँ emotions वाली जाएं और लगातार दुखी रहे जहां emotions का काम है वहाँ महिलाओं को दिया जाए और जहां कम emotions का काम है वो पुर्षों को दिये जा समान इसी बात है न यहाँ धर्मो पुदेश में विशेशकर महिलाओं के इस्तरी के संबंद में धर्मो पुदेश दिया गया है सिक्षा का वर्डन है नोट कर लीजे सिक्षा का वर्डन है हाँ उसी में सौच तथा असुद्धी से संबंदित बातें गांधी भी कहते हैं गांधी बड़े प्रभावित हैं गांधी ने कहा कि बहुत सारी बातें आधारभूत हैं गांधी भी अपने विचार में बन आस्रम की बहुस्ता करते हैं, साथी साथ महिलाओं के संबन में कहते हैं, कि महिलाओं को हमने गहा ना मनुस्मृति को हम बेट करके नजरिये से क्यों देख रहा हूँ मनुस्मृति को अपने नजरिये से देखो हमारा नजरिया खुद का भी तो अपना है एक तो खुदी इतनी विक्रित कर डाली लोगोंने मनुस्मृति को मनुस्मृति खुद में वो नहीं है जो बोज बनके चली थी नहीं नहीं ऐसा थोड़ी जरूरी है कि तुमको अच्छा ही बताना पड़ेगा तुम देखो अच्छा लगेगा तो बताना अच्छा नहीं लगेगा मत बताना हम दूसरे के दिश्टिकॉर्ण से क्यों देखे ऐसी चीज़ जिसको अलगेड़ी सालों साल में विकृति झेलनी पड़ी है और उसको पढ़ रहाएं हम बेटकर और फिर हम बेट करके दिस्टिकोंड से हम महिलाओं के सती मनुस्मिर्थी में देखें उससे ज़्यादा बेहतर है कि हम जो बची खुई मचूब मनुस्मिर्थी है अपने पास उसको सीधे ही देख लें अपने दिस्टिक ओंड से देख लें तब हम कहें कि मनुस्मिर्थी में महिलाओं की सती दैनी थी मनुस्मिर्थी में महिलाओं की सती दैनी नहीं थी मनुस्मुति में महिलाओं को बहुत स्ट्रॉंग, बहुत मजबूत और पल्टिकुलर उनके छेतर को fix कर रहे हैं, कौन हम एटकर, reserve कर रहे हैं आरख्छड दे रहे हैं आज जब हम बसों में महिलाओं के लिए 7 सीते फिक्स कर देते हैं महिला तो बाद में इतिहास में जब पढ़ा जाएगा तो जानते हो क्या लिखा जाएगा कि दो हजार बाईस है ना यह 21 सदी में महिलाओं के इस्ति बड़ी देनी हुआ करती थी बसों में जहां 100 सीटे हुआ करती थी उन 100 सीटों पे केवल 7 सीटों पर महिलाओं को बैठने दिया जाता था बाकि 93 सीटों पर पुर्सू का कब्जा हुआ गरता था यही बैख्या होगी न जबकि वास्त विक्ता क्या है वास्त विक्ता यह है कि यह 7 सीटे तो ऐसी रिजर्व हैं कि महिलाएं आएं चाहें ना आएं ये खाली ही जाएंगे और उपर से बाकी 92 सीटो 93 सीटों पे महिलाएं ही बैठी हो और अगर पूरुस है साथ तो उसको भी खड़ा जाना होगा ये भी नहीं तो यहां ये बताने की जरूत है कि केस्वी सदी में महिलाओं के स्थिती इतनी ससक्त और इतनी मजबूत थी कि पूरुस उस बस में भरे हुए हो और सीट खाली हो बावजूद हिम्मत नहीं कि पूरुस बैठ जा बाद तो ये तो ऐसे ही नजरिया किसका अब बता लगा है अमबेटकर के नजरिया से देखोगे तो यही लिखेगा लिखा मिलेगा क्या हमने नहीं कहा नजरिया क्यों उनका देख रहे हैं अमबेटकर एक राजनेता थे अम्बेटकर एक राजनेता थे और कोई भी राजनेता कभी अच्छा इंसान नहीं हो सकता न मोदी जी अच्छे हैं न नहरू अच्छे थे न अम्बेटकर अच्छे हैं जब आप राजनेता हो जाते हो जब तक आप नेता होते हो तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं जब आप राज़नेदा हो जाते हो तो आपका एक मात उद्धेस होता है एन के अन प्रिकार्डेन सत्ता की प्राप्ति किसी भी तरीके से हमें क्या चाहिए सत्ता और जब आप इस पे आ जाते हैं तब आप सही चीजों को वास्तविक चीजों को नजर अंदाज करके किनारे करके अपने हर बात का एक ही उद्दिस होता है कि लोग प्रियता बढ़ें और लोग हमें मत दें और हम सत्ता में जएं इमबेटकर ने काम किया और आपको पता हम बेटकर से भी ज़्यादा काम महिलाओं और दलितों के लिए गांधी ने किया गांधी ने सबसे अधा काम किया कभी आपने देखा कि अमबेटकर ने दलितों का मेला फेका हो लेटरिंग फेकी हो गांधी ने गांधी ने पूरा अंदोलन चला रखा था दलित बस्तियों में जाते हैं उनके जो मेले होते हैं उसको उठा के अपने हाथों से फेकते, इतना काम किया, लेकिन गांधी बने कभी दलितों के मसीह, कौन बना, अमबेटकर बना, अमबेटकर कभी धोती कुर्ता पहनते देखा, कभी पैजामा कुर्ता पे लोगों के बस्तियों में जाके सफाई करते देखा, लेकिन वो दलितों के मसीह हैं, और गांधी एक कपड़ा लपेटते थे एक कपड़ा में खाली पर डंडा लिये और सफाई करते हुए सब कुछ आपने सुना देखा पड़ा गांधी मसिया नहीं हुए यह है राजनीती यह है पॉलिटिक्स आप हमारे वर्ग से विलॉंग करते हैं इतनी ही बड़ी बात है क्या आपको लगता है कि अमबेटकर अमबेटकर की पढ़ाई कहां होई थी भारत के किसी गरीब सरकारी स्कूल में या इंगलेंड और अमेरिका और कैलिफोर्निया में पढ़ाई करी उन्होंने कैसे स्कॉलर्शिप से आज भी स्कॉलर्शिप बिजनस है तब पर भी स्कॉलर्शिप बिजनस था सहयोग किया किसने सहयोग किया किसी राजा ने क्यों राजा ने सहयोग किया कौन थे राजा दलित वर्ग से थे सहयोग किया नहीं न तो जब जिस व्यक्ति की पढ़ाई लिखाई और बाकी सारा सहयोग सब कुछ किसी सवन के द्वारा चल रहा है तो वो वास्तों में कौन है सवन है लेकिन राजनीती चमकाने के लिए दलित इतना बड़ा वर्ग है उसमें अपने को नेता बनाने के लिए उन्होंने अपने पितर पक्ष की वजाए अपने मातर पक्ष को पकड़ा क्योंकि माता महरिन थी दलित वर्ग से आती थी राजनीती बहुत जरूरी है तो इतिहास जब लिखा जाता है अपने दिस्टिकोंड से देखेंगे और हम बेटकर के दिस्टिकोंड से जो दिखा हमने लिख दिया उन्होंने कहा उन्मादी है जला दो गांधी के दिस्टिकोंड से देखा उन्होंने बैलेंस किया और कुछ लोगों के दिस्टिकोंड से देखेंगे वो कहेंगे पूरा-पूरा सुईकार करो हमें क्या करना है हमें अपने नजरिये से देखना है और जो जो बाते मन उसमिटी की हमें आज सकारात्मक लगती है उनको सकारात्मकता में लिखना है और जो जो चीजे विक्रित हो गई है उन्हें बिकृत बता के छोड़ देना ये तो करना और कुछ करना है सिविल सर्विसेज की पढ़ाई क्यों कर रहे हो दूसरे के नजरियों से चीजों को देखने के लिए अपने नजरिये से समाधान डूड़ेंगे दूसरे के नजरिये से नहीं है ना आज में पढ़ रहा था अंग्रेजी तो अंग्रेजी में मुझे एलन मस्क मिला क्या मिला एलन मस्क है ना फिर मैंने वाटर मेलन पढ़ा, क्या पढ़ा, वाटर मेलन, वाटर मेलन पढ़ा तो फिर मुझे खरबूजे की आद आई, तो मैंने फिर पढ़ा, तो पता अगा खरबूजे को मस्क मेलन कहते हैं, फिर मेरा दिमाग गया कि मस्क तो यहां पे, फिर एलन का मतलब क्या होता है तो मैंने पढ़ा मस्क का मतलब होता है खर्बू जाना और कुछ होता है मस्क का मतलब खर्बू जा होता है एलन का मतलब क्या होता है चलो आप लोगों को नहीं पता लोगप्री एलन मस्क का फुल फॉर्म क्या है लोगप्री खर्बू जा है ना तो आप अगर UPSC में कभी पूछ लिया गया अंग्रेजी में एलन मर्सक कौन है तो आपको हिंदी में लिखना चाहिए लोगपरी खरबूजा कौन है है या पूछा जाएगा कि दुनिया में इस समय सबसे अमीर व्यक्ति की सूची में कौन सामिल है तो चार विकल्ब जो या दिर्णक ना चलो कुछ ने कुछ पढ़ते रही है करते रही है हम ने तो एलन मस्क को लोगपरी खरबूजे के रूप में देखा नहिं आप लोगों ने किस रूप में देखा व मैं लोगत पनी खरबूजा समगता हूं हमें ज्यादा मज़ा आएगा ना अलनमस का नाम सुनके कि आपको अब हमें ज्यादा मज़ा आएगा अब आपको भी आने लगेगा ठीक तो आप मनु स्मृति की बाते या मनु की बाते यही खतम करते हैं बाकि को जो बच्ची है वो कल क्योंकि समय हो गया है दो बर हमने यहां पर एक्सेंट किया है क्लास कल हम लोग मनु का राजदर्सन पढ़ेंगे यह चार पांच कितने पांच छे पॉइंट लिखा पांच साथ और बचे हुए हैं उसको कल लिख लेंगे और उसके बाद राजदर्सन सुरू कर देंगे ठीक तीन दिन लगेगा मन को पढ़ने में आज एक दिन हो गया कल और परसो दो दिन उसके बाद कोटिल सुरू हो जायागा ठीक है चलिए धन्यवाद लिखे हो